रादे रादे फ्रेड्स आज मैं आपको हैट बता रहे हूं और यह जो बना रहे हैं हम हैट तो वह डेड़ से दो साल तक के बच्चे के लिए बना रहे हैं तो इसके लिए मैंने यहां पर फंदे डाले हैं और जो फंदे डाले हैं मैं पर 85 फंदे डाले हैं 85 और जो सलाई है आधाई के पास थोड़ी मोटी है तो इसके फंदे कम कर सकते और अगर पतली है तो इसी तरीके से फंदे ढालi के बना सकते हैं तो यहां मैंने 85 डाले है अब इसको मैं पहला फंदा स्लिप करने के बाद मैं इस सारे फंदों को मैं उल्टा उल्टा बनाते हुए इसकी चार सलाईयां बनाँ भी उसके बाद आपको बताती हुई जाओं कि पूरी वीडियो आराम से देखना और पूरा वीडियो देखना तब आपको यह समझ में आएगा कि कैसे कहां पर क्या-क्या फंदे बड़े हैं और कैसे बनाया गया है क्योंकि अगर आदी वीडियो देखेंगे तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा तो इसलिए पूरी वीडियो को देखना तब आपको पता चलेगा कि कितना बड़ा यह कैप बनाया है और कैसे बनाया गया है तो मैं ऐसे उल्टा बुनते हुए इसकी चार सलाईयां बनाऊ ऊसके बाद आपको दिखाओंगी कि आप क्या फंदा बड़ाया क्या किया बाद दिखाओंगे तो है तो यहाँ पर हमने यह कि सलाईयां बना लिए तो यह सीधी तरफ से हम दिखा रहे हैं आपको तो यह हमारी जो सलाई है वो एक और दू यह दो सलाई उल्टी उल्टी बनी है तो इसका मतलब हमने चार सलाई बनी है सीधी और उल्टी इस तरीके से उल्टी उल्टी दोनों तरफ से तो हमारी यह दो ला हमारी उल्टी सलाई है को हम क्या अब अध्यान से देखिए हैला फंदा हमने यह चीप कर लेड़ा उसके बाद इस फंदे से हमें दो फंदे बनाना है ऐसे एक फिर इसी से ऐसे एक फंदा और बन दिया फिर अगले फंदे में एक फंदा बना उसके बाद फिर इदर को पलटके ऐसे इसी से एक फंदा और बना दिया ऐसे फिर एक फंदा बना फिर एक फंदे में से एक फंदा और बना दिया फिर एक फंदा बना फिर इसी में से एक फंदा और माना आला तो हमें पहला फंदा मों चोड़ने वारे विव्रवना यह जितने भी मालच इसाड़ हम्हें दो दो फंदे बनाते पार ज्या खरहिए पर लेका बना उसके बाद इसे शोड़ना नहीं इसी से पूरी लाइन को कंप्लीट करेंगे तो हम इसको पूरी लान को कंप्लेट करेंगे चुन को प्रूब भडा लेते और आपको दिखाईए पूरी सलाई के पंदे बना लिये लास्ट में यह दो फंदें तेसं हम धूर बनाएंगे इस तरीके से और लास्ट वाला जो फंदा इसको हम ऐसे ही बुल लेगे तो हमने पूरी सलाई में फंदे बढ़ा लिए हैं और अब जो हमारे ये फंदे बढ़े हुए हैं तो पहला फंदा से लिप करने के बाद में इन सारे फंदों को हम सीधा बनेंगे तो इसकी सीधी और उल्टी सलाईयां बना के कम्प्लीट करेंगे तरीब दस वारा सलाईयां बनाएंगे कि जितना बड़ा हमें इसका ये भेश रखना न होतना हमें बनाना तो पहले हम इसकी सीधी सलाई बनाएंगे उसके बाद उल्टी फिर सीधी फिर उल्टी इस तरीके से 10-12 सलाई बनाएंगे तो वो हम यह बना ले फिर आपको दिखाएंगे कि हमने कितनी सलाई बनाई है और कैसी बनाई है वो आपको दिखाएंगे तब तक हम इसको बना लेत हैं ऐसे बनते हुए सीधा उल्टा सीधा उल्टा बनाते हुए हमें सलाईयां कम्प्लीट कर लेते हैं फिर आपको दिखाएं तो यहां पर हमने यह जो सलाई बनाई है वह गिनके आपको दिखाएंगे कितनी बनाई है तो एक धो 5 6," तो यह 10 सलाई हमने बनाई है और अगर आप ईससे बदा थोड़ा सा करे हैं यह जो हैड़ा वो कहा रखने चाहते हैं इससे और भी सलाई बना सकते हैं मैं आप इस दस सलाई करें नहीं यहां मैं दूसरा कलर एड करूँ जिसे मैं थोड़ा सब्सक्राइब अहां मैं दूसरा कलर एड करोंगी यह यां पर इस तरिके से और इस सलाई को पूरा मैं उल्टा बनाते हुए जाँगी सारे संथो को उल्टा बनांगे यह सलाई उल्टी बनाते हुए पूरी कंप्लीट कर लें पिर आपको दिखाएंगे तो यह सलाई हमने बुन लिए उल्टी सलाई आप इसको हम अपनी तरफ करके उल्टा उल्टा बनेंगे तो हम चार सलाई बनाएंगे पीली कलर से ऐसे उल्टा बनेंगे सीधी तरफ से उल्टा बनेंगे तो दो सलाई हमारी यह बन गई दो सलाई और बनाएंगे हम एक उल्टी और फिर एक सीधी तरफ से उल्टी उसके बाद जैसे हमने यहाँ पर यह दस सलाई बनाई है न ऐसे इसके उपर से भी दस सलाई और बनाएंगे तो यहाँ पर हमने यह चार सलाई बना लिए है तो चार सलाई हमारी दो लाइने बनी है ऐसे उल्टी सीधी तरफ से एक और दो तो बस चार सलाई के बाद में जैसे हमने यहाँ पर यह दस सलाई है ऐसी इसके उपर से दस सलाई हमें बनाना है ऐसी सीधा उल्टा बनाते हुए ऐसे सीधा उल्टा बनाते हुए दस सलाईयां बनाना है दस सलाई बनाने के बाद जैसे हमने याप फंदे बढ़ाये थे एक से दो उसी तरीके से हमें दस सलाई बनाने के बाद दो फंदों का एक फंदा बनाना है तो वो बाद में बताएंगे, पहले हम इने 10 सलाई को पूरा complete कर लें, फिर उसके बाद दिखाएंगे, तो यहाँ पर हमने 10 सलाई बन लिए, नीचे 10 सलाई है यह, उसके बाद 4 सलाई हमने yellow color की बनाई है, और उसके बाद 10 सलाई हमने यह बन लिए, तो अब इसको हम, जैसे ह हमने फंदे बढ़ाए थे, उसी तरीके से अब हम फंदों को घटाएंगे, तो कैसे घटाएंगे, उसके लिए आप देखिए, पहला फंदा यहाँ पर हम ऐसे ही उतार लेंगे, और इन 2 फंदों को एक साथ बुनते हुए, एक बनाएंगे, फिर से 2 फंदों का 1 फंदा, फ मतने हुए बनेंगे, इस तरीकसा तो चैश को बना लेते हैं हम पूरी छाई मैं से ही, उसके बाद आप को दिखाएंगे हम कि इसको उपर से हम है, कैसे बुना है, तो चैश को बना लें, पहले तो हमने यह सारे फंदों को घटा लिया है 2-2 फंदों کا 1 एक बनाया है, आब इसको हम पूरा सीधा बने हुए सारे फंदु को सीधा बनते हुए यह सलाई हम कंप्लीट करेंगे एक वाली सलाई बनाएंगे और एक उल्टी सलाई बनाएंगे फिर आपको दिखाएंगे तो यहां पर हमने यह दो सलाई बना लिए और अब इसके उपर से हम एलो कलर यह आप नहीं और इसकी दो सलाई यह बनाते हुए जाएंगे एक सीधी और एक उल्टी उसके बाद इसमें थोड़ा सा डिजाइन डालेंगे तो वह डिजाइन की हम वीडियो तो अपने चैनल पर डाल चुके हैं उसी का डिजाइन हम इसमें डालेंगे तो अगर आपको वह दालना हैं तो आप बहाँ जाकर देखके इसमें डाल सकते हैं तो वो डिजाइन बनाते हुए हम आपको थोड़ा सा दिखाएंगे यहां पर पहले हमें थो सलाईएं बgem लिए उसके बहद अब यहलो कलर से दो सलाईएं बनाएंगे बैद यह लो कलर से दो सलाई ये बनाए है तो चार सलाईइया बन गई है और अब इसमें हम डिजाइन डालेंगे तो यहां पर है अपना जो ग्रीण कलर है न उसी से डिजाइन डालेंगे तो पहला फंदा यहां पर हमने सीधा और वहाँ आंपない साइट किया एक एक, दो, तीन, तीन फंदों को हम ऐसे सिलिप करेंगे और अगला चौथा फंदा जो है उसको हम उल्टा बुनेंगे, तो बस इनी चार फंदों का डिजाइन है, फिर से तीन फंदों को हम सिलिप करेंगे, चौथा फंदा बुनेंगे, उल्टा, फिर से तीन फंदों को सबनाते हुए जाएंगे ईसे तीन फंदो को सिल्फ किया चौता उल्टा बना तो ऐसे इसे ही सारी सलाई को बना आपको फिर दिखाएंगे क्या करना तो इसके हमने एक सलाई यह बना लिए अब इसकी उल्टी सलाई है दूसरी तो ये पहला फंदा हम ऐसे सिलीइक कर लेंगे ये वाला फंदा उल्डा बनेंगे ग्रीन कलर से उसके बाद इस फंदे को हम स्लिप पर लेंगे के फिर सकर तीन फंदों को हम बुनेंगे और एक फंदा सलिप करणेँ तो ओल्टी सलाई में हम ऐसे ही बनाते हुए जाना एक टीन फंदों को बिजना है एक फंदे को सलिप करना जIF तरीके से तो पूरी सलाई को हम ऐसे ही बना लें. ये हमारी दूसरी सलाई है. तीन फंदों को बुनना है मैं. और एक फंदे को सिलिफ करें. तो अब इसकी तीसरी सलाई है सेधी सलाई. इसको भी देखियें कैसे बनाेंगे. पहला फंदा हम सिलिफ करेंगे. और इस एक फंदे को बुनेंगे ठीक है उसके बाद ये जो हमने टाका है ना, मारा ग्रीन कला ह मद्रा उसको ऐसे सलाई डालते हुए फिर से ये जो फीला फंदा है इसको ऐसे बुनेंगे और ये जो टाका है, इसको और निकाले दे पिर यह फंदे बुंदे तीन ओर इस पीला फंदा दाए और नेचे से जो टाका उसको ऐसे निखालेंगे सलाई में और फिर से इसको ऐसा बुने के तो पूरी सलाई को ऐसे ही बुनते हुए जाएंगे कि सस्लाई डाली ने फंदे को बुल लिए तो पूरी सलाई को हम ऐसे ही बना लेते हैं यह डिजाइन हम डाल चुके हैं वहाँ जाके इसकी पूरी वीडियो देखके आप बना सकते हैं या इसमें कोई भी और भी डिजाइन आप डाल सकते हैं अगर आपको यह डिजाइन डालना है तो वीडियो को पूरा वहाँ जाके हमारे चैनल पर देख सकते हैं तो ऐसे ही हम इसको बनाएंगे चार सलाईओं का डिजाइन है ऐसे ही चार सलाई बनाते हुए हम ए पूरा डिजाइन कंप्लीट करेंगे फिर आपको दिखाएंगे तो हमने ये पूरी लाइन ऐसे बना लिए अब इसके चौथी सलाई है जो कि हमारी उल्टी सलाई है इसको हम पूरा उल्टा बुनते हुए चौती सलाई को कम्प्लीट करेंगे और इनी चार सलाई को बुनते हुए हम ये पूरा जितना हमें बनाना है उसको कम्प्लीट करेंगे फिर आपको दिखाएंगे कि हमने कितना बनाया है और इसके बाद हमें क्या करना है तो हम इसको पूरा बना लेते हैं तो यह चार सलाईयों में डिजाइन बना है ऐसे ही हम इसको पूरा जो लंबाई उसकी पूरी कर लें फिर आपको दिखाएंगे तो हमने यह बना लिया है और इसकी लंबाई हम आपको अभी दिखा देते हैं कि हमने कितना बनाया है इंची टेप से आपको दिखाते हैं कि हमने जहां से फंदे घटाए हैं मतलब यहां से फंदे घटाए हैं तो हमने यहां से हम रखते हैं इंची टेप तो हमने यहाँ पर यह 12 cm हमने यह इसकी लंबाई बनाई है तो आप इसकी अपने हिसाब से भी छोटा बड़ा कर सकते हैं तो मैंने यहाँ पर 12 cm यह इसकी लंबाई बनाई है अब इसके बाद हम फंदे घटाएंगे तो वह देखिए आप कैसे घटाएंगे तो यहां तक हमने बुन लिया है डिजाइन हम यह अपने उस पर चैनल पर डाली चुके है तो वहाँ जाके आप इससे देख ले और अब इसके जो फंदे घटाएंगे तो उसके लिए हम पहला एक फंदा यहां से घटाएंगे यह दो फंदे हैं न दो फंदों का एक फंदा करें गया ऐसे अब यहां पर हम पंदरे फंदे बुनेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारे 12, 13, 14, 15 15 फंदे बुन लिए अब इसके बाद हमें आप फंदे घटाएंगे तो दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे तो इस तरीके से हम पूरे फंदे गिल लेते हैं फिर आपको बताएंगे तो यहां हमने यह 15 फंदे बुन लिए हैं और अब हम इस दो फंदों का एक इस साइट से एक इस साइट से जैसे गला घटाते हैं आईसे फंदे बनाएंगे तो यहां से हम एक फंदा निकालेंगे इसको ट्विष्ट करेंगे इस तरीके से तो जैसे गले का फंदा घटाते हैं ऐसे ही इसको घटाएंगी तो इसकी फलिया बन जाएंगी यह से तो हमने यहां पर तीन फंदों का एक फंदा बना लिया ठीक है अब यहां पर फिर से हम 15 फंदे बनेंगे एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारह बारह तेरह चौध है 15 है तो अब 15 फंदे के बाद में फिर से यहां पर इस फंदे को ऐसे निकालेंगे और यहां पर इस तरीके से करके यह बनाएंगे तो ऐसे हमने यहां पर यह बना लिया है फिर से 15 फंदे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौधर, बदरह, फिर से यहां पर यह दो फंदे हैं इनको ऐसे निकालेंगे और जैसे गला बनाते हैं इस तरीके से फली बनाएंगे इसे, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे तो हमारी कितनी फली बन गई हैं, एक, और यह दो, तीन, तीन बन गई हैं, अब फिर से यहां पर 15 फंदे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौधर, और पंद्रह अब एक फली हमारी यहां बनेगी, तो ऐसे ही इसको निकालेंगे और तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे ऐसे तो एक, दो, तीन, और चार, चार फली हमारी यहां पर बनीए अब यहां पर दो, एक दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारह, बारह, तेरह यह हमारे तेरह फंदे बचे हैं, लास्ट में, तो इधर हम अभी एक फंदा नहीं घटाएंगे, ठीक है, इसके अगले जब दूसरी सलाई लाएंगे न, तब घटाएंगे यहां पर, अब इसकी उल्टी सलाई है, तो उल्टी सलाई को हम पूरा उल्टा बनेंगे, इसमें हम कोई भी फंदा नहीं घटाएंगे, सारी सलाई को ऐसे बुनते हुए कंप्लीट करेंगे, अब इसकी जो दूसरी सलाई आएगे सीधी तरफ से, उस तरफ हम पंदे घटाएंगे, तो पहले हम इस सलाई को बुल लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे, तो हमने उल्टी सल सलाई बना लिए इसकी, अब हम सीधी सलाई को घटाएंगे फंदे, तो पहले तो एक फंदा हम पहला ही घटाएंगे, तो यह सारे फंदे सीधे बुनते हुए आए, और अब यह बीच की जो फली है न, यह बीच में फली दिख रही ही न, ऐसे इसको निकालेंगे, और इध से इस फंदा लिया, और फिर तीन फंदों का एक फंदा बनाया, इस तरीके से, फिर बीच में हमने ऐसे सीधे फंदे बनाने, ऐसे ही हमें बनाते हुए जाना है, तो यह हमने यहां पर फंदे घटा लिये, इस तरीके से फंदे घटाएं, साइट से बीच में, जहां हमने य गले जैसे फली बनाई थी इसको घटाते हुए आए और उल्टी सलाई में पंदा नहीं घटाया है सीधी सलाई में पंदा घटाया है तो ऐसे ही अब इसके लास्ट में जो फंदें इनको भी हम घटा देते हैं इस तरीके से यह भी घट गया ऐसे ही सारे फंदों को बंद कर देंगे आपर ते फंदें हमारे इन सबको घटा लेते हैं एक सलाई में इसमें तो यहां पर हमने इस सारे फंदों को बंद कर दिया है ऐसे घटा तूँ लेके आए जब बीच में यहां पर तीन फंदे रह गए तब ही हमने तीनों का एक फंदा बना दिया है तो ऐसे घट गए अब इसको हम सिलाई करेंगे तो यहां पर हमने इससे बंद करके और ऐसे इसकी सिलाई लगाएंगे यहां से पकड़कर और ऐसे इस तरीखे से सिलाई करके और जो हम ने यहां प्रषय यह पर फंद घंढत अबचेता उसको इस तरीखे से 2-2 कर लेगा खोंद करने के बाद में यहां एस्की तुलाई लगा लेगा यह झाल अब इसको कर लेतं आसर सीन। बनके तयार हो गया इस तरीके से इसके आएगा यहां पर और यह पूरा बनके तयार हो गया है तो आपको यह हैट कैसा लगा और मेरे बताने का तरीका आपको कैसा लगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आयी हो और मेरे बताने का तरीका पसंद आया हो तो वीडियो को like, share, channel को subscribe करें धन्द बाद